होरलेस और नेटवर्क एटिन लेकर आए हैं मिशन पोशन अविश्य रोशन राजनेति कर्मचारी हैं राजनेता हैं कौन है ये लोग देखे सुमिझ जी आपके सवाल में दो था कि वाक पहली बात है कि वाकई किसान दुखी है क्या इसमें कोई दोराय नहीं है किसान बहुत दुखी है और ये जो आंदोलन है इसके पीछे इस पर राजनेति अपनी रो कि जिस खेत से दहकां को मैसर नहीं रोजी उस खेत के हर खोशय गंदुम को जला दो आज की हालत में भी कोई बदलाव नहीं हुआ है सारी पार्टियां इसके लिए दोशी है अपराधियों का एक संजुक्त परिवार की तरह इस देश की राजनेति की गई है किसानों की समस स्याकों इस तरह से पीसमेल में आप नहीं कर सकते होना यह चाहिए था जिसकी डिमांड भी होती रही है जब तक एक रास्ट्री नीती नहीं बनेगी तब तक यह जो धीगा बस्ती का खेल चलता है ने के सरकार कहेंगी कि किसी राज्यों का भी स्टेट सब्जक्ट है राज भी नहीं रहा और मैंने टिकेत के उस अंदोरन को मैं गया हूं देखने मेरे जब टिकेत ने कहा था कि मेरे सारे खेत लेलो मुझे मिनिममम वेज़े जो आपने फिक्स किया है मेरे परिवार के सब को वहीं देदो हम 18 घंटे काम करते हैं 18 घंटे काम करेंगे क्यों उतना द नौख जोक है, यह सब के सब उसमें थे एवन कम्यिस्टों को भी मैं कहूंगा हमारे मित रहें जैदी साब कम्मिनिسٹों ने इस देस में जिंसे उमीद थी उन्होंने सिर्फ अध्योगिक मजदूनों को संगरिठ किया उन्होंने भी आध्यूर जो यह सारे मजदूर थे जिसको संगरिठ मजदूर करते हैं उसके लिए उस थार से काम नहीं किया वहना आज सुरह दूसरी होती राजीब जी मेरा सवाल आप से है किसानों के लिए कॉंग्रेस पार्टी आवाज उठाए बहुत अच्छा है किसानों की स्थिती खराब है सरकार से सवाल पूछने चाहिए पर इल्जाम ये लग रहा है कि इस गैर पार्टी के अंदुलन को कॉंग्रेस जान बूचकर अपने सियासी फायदे के लिए हवा दे रही है उधारन के लिए कल राहूल जी का मंसौर जाना उसी का एक हिस्सा है ये इल्जाम है आपके विरोधियों का देखे राहूल गांदी जी निश्यत रूप से मंसौर जा रहे हैं और हमारी पार्टी को यदि किसानों से जोड़ा जा र मिनिमम सपोर्ट प्राइस फसल बीमा योजना दूसरा नंबर गन्ने का बकाया भुकतान तीसरा नंबर रिंड जो किसानों पर रिंड है उस चोथा नंबर और पांचों नंबर किसे जिंसों का निर्यात है और मैं कुछ आंकड़े प्रस्तूत करना चाहूंगा उमीद है आ आपने एटू प्लस एपल प्लस सी टू जो फार्मूला उसमें सी टू को छोड़ दिया जिसमें बैंकों के ब्यास से लेकर के जो किसान की बिचारी के अपनी मेहनत होती है उसको आफ़े छोड़ दिया दूसरा आपका गन्ने का बकाया कि अगर आप बात करेंगे तो सुमि करी करीब तीस परतिशत गंदा भी भी खेतों में खरा हुआ है तीसरा जो मामला है वह बहुत बैट पूर ने फसल बीमा योजना सरकार ने बहुत परचार किया फसल बीमा योजना के लेकिन कुछ आखड़े देखिए आप भी समझ पाएंगे कि आखड़ों की बाजी गार किस तरह कर रहे सरकार और किस तरह करपेट के हाथ में खेल रही है दुए tôi करोड़ का फायदा फसल भीमा कंपनियों को हुआ दो यहार सफार चार्स पचास क्रोड़ रुपए का ला कंप्लिट कर रहा हूं कंप्लिट कर रहा हूं बस तीस सकिंद और दीजे तो यह तीस मंगे ते मैंने पैतारी जी राजी बाई मैं जवाब देता हूं क्योंकि बहुत सारे लोगों ने सवाल पूछा है और जो सवाल में कॉमन जवाब सवाल है उनका जवाब देता हूं पहला गन्ना किसानों को लेकर सबका प्रस्टना आया है गन्ना किसान पे जो मैं पेपर दिखा रहा हूं यह विधान सभा में थर्टियत पांच 2018 का जवाब है योगी आधितिनाथ जी का वह आपके सामने प्रस्तुत कर रहा हूं वर्त का मवर्तमान सरकार ने क्या-क्या गन्ना किसानों का बकाया कि परोई सब्सक्राइब कर देता हूं सुमिच जी आप बोले कर देता हूं सुमिच जी कहा किसानों तक सब्सक्राइब इस सरकार ने क्या किया इंपोर्ट ड्यूटी 200 परचन कर दी सरकार ने कोई इप्रोट नहीं किया है अगर 200 परसेंट इंपोर्ट ड्यूटी करने के बाद कोई इंपोर्ट करता तो करता रहे हम क्या करेंगे इस लिए यह प्रचन जाना हो गया इसलिए यह प्रोट्वलम आज़ी इसलिए रहे हमने एक सो बीज़ परसेंट से दो सो परसेंट कर दी जूटी क्या दो हजांगे ने कि एक एक प्राब्लम को सब्सक्राइब कर रहे हैं संबीट संबीट कंप्लीट संबीट सवाल अभी भी है संबीट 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 कैसे बोलेंगा सुमित भाई संबीट जी बोलिए केवल इस वर्ष का 2017-2018 का जो गन्ना मुल्य बकाया था वो कितना था 34,469 करोड का था सरकार ने कितना दे दिया है 21,887 करोड दे दिया है 12,000 करोड रुपे बाकी है 63.50 परसेंटेज का भुगतान हो गया है बाकी जल्दी हो जाएगा दूसरी बादा यह था ना कि पंदा दिन में हो जाएगा दस हजार 400 करोड बकाया था जिसको की सवाल सारे मेरे से हैं आपने को तीस सेकेंड दीजिस मैं अगर फ़ोगू का नहीं कर दिया होता तो नूर्पूर नहीं मनता है वो मील कब लेगा मैं मैं जवाब दे रहा हूं आपने जवाब दे रहा हूं आप प्रशन पूछा जवाब दे रहा हूं आपको आपको जान के आश्चा भी सुन लीजिए संबीट सब्सक्राइब लगातार बॉलेंगे अगर आप लगातार बोलेंगे तो जवाब में दे पाएंगे तो किसान का देश का दर्शन जाना जाता सुनना जाता सरकार के पास क्या था वोलिए संभित 30 सेकिंड्स आपके संबित देखिए सुमिज जी आपको जानके आश्चरिय होगा कि 2014-15 में जब हम केंदर में छोड़िये उत्तर प्रदेश की गन्ना की बात हो रही है 2016-17 का 10,400 करोड रुपय बकाया था वो हमने दिया और उसके बाद 17-18 में 21,887 करोड रुपया हमने दिया देखिए ये लोग बकाया देनी रहे थे हमने पूरा 2014 से लेकि अब तक का एरियर प्रश्ण थे आपका जैदी जी का पाजी प्रश्ण था कि जो एक्सेस प्रश्ण आता है या उसको किसां देख देखिए आपको जानके खुशी होगे तो पिलकुल में देखिए कर दो